हलो एम प्रिवान कॉमर सद्धियन ४ कि इस वीडियो में हम क 실क करने वाले है कॉस्ट अकॉंटिंग में आपका चाप्टर से किन ये उसे हम देख रहे हैं कॉस्ट एलेमेंट्स कॉंसर्ट इंड उसे क्लासिफिकेशन ओफ कॉस्ट को हम देख रहे हैं और इस वीडियो में क्लासिफिकेशन और इस वीडियो में जो टॉपिक है वो है आपका ओवरहेट्स एंड क्लासिफिकेशन ऑफ ओवरेट्स क्या होते हैं इसको डिटेल में देखेंगे ताकि हरेट पॉइंट आपको अच्छी से क्लियर हो जाए तो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसको अब डारेक्टली अलोकेट नहीं कर सकते हैं पर्टिकुलर कोस्ट सेंटर पे या कॉस्ट यूनिट पे या किसी पॉर्टिकुलर ओब्जिक के साथ अब उसको डारेक्टली नहीं कर पाते हैं अलोकेट या फिर इदेन्टिफा करते हैं हम पढ़ते हैं और फिर उसी के वेसिस पे कॉस्ट प्रिपेर होती है और उस प्रोड़क्ट की टोटल कॉस्ट को फाइंड आउट किया जाता है अब वो ओवरहेड्स कौन-कौन से होते हैं अगर हम उसके बात करें तो सुना होगा अपने फैक्टरी ओवरहेड ऑफि और उसको यूस करके ही आप बना सकते हैं क्योंकि जो भी इन डैर्यक्ट एक्स्ट उगे उनहीं को आप एक साथ लेकर आते हैं तो आप उसको बोलते हैं कि ओवरहेड है धिक जैसे कि इन डैरेड matar घोष आब जोबी मटेरियल कोस्ट अब जो भी बैसी खार्च KिएYे गये तो ऐसे material cost को हम include करेंगे overheads में साथी साथ indirect wages जिसे आप indirect labor बोलते हैं उसको भी include किया जाता है और indirect expenses को भी include किया जाता है तब जाकर के आपका overhead create होता है बनता है ठीक है तो यहां पर आप differences देख सकते हैं कि overhead और indirect expenses में क्या differences होता है और किसको आप इसे कैसे find out करते हैं find out करने के अगर overheads की बात करें तो जैसे हमने ऊपर डिसकस किया था वही से formula यहां पर नीचे apply होगा indirect material cost प्लस indirect labor इसको include कर देंगे add कर देंगे तो overhead निकल कर आ जाएगा indirect expenses की बात करें बच्चा तो जो भी आपका total overhead बनकर आया है इन सब को include करने के बाद जो भी overheads आया है उसमें से आपको minus करना है indirect material cost को indirect labor cost को जब आप इसको minus कर देंगे तो जो बच जाएगा वो होगा indirect expenses का amount ठीक है बच्चे समझ गे तो यह formula है इन दोनों को find out करने का ठीक है अब हम बात करेंगे आगे classification of overheads क्या क्या है classification of overheads को देखते हैं यहां पर detail में अगर हम प overheads one by one इसको detail में discuss करेंगे factory overheads क्या होते हैं इसमें कौन-कौन से खर्चों को शामिल किया जाता है okay so it includes indirect material indirect labor indirect factory expenses indirect material indirect labor का यहां पर मतलब है जिसे आप directly allocate नहीं कर सकते cost center या cost unit से ठीक है अब cost center cost unit क्या होता है तो उस पर वीडियो बना हुआ है अगर आपको समझ में नहीं आया तो उस वीडियो का link कि यहां आई बुटिन पर मिल जाएगा यहां से जाकर आप जरूर देख लेज़ेगा ठीक है अब बात करते हैं अब indirect factory expenses क्या होते हैं जो भी factory है आपकी जहां पर production का काम चल रहा है है जो भी indirect तरीके से वहां पर खर्चे किये जा रहे हैं उनको यहां पर include किया जाता है जैसे कि factory building current हो सकता है power हो सकता है lighting का खर्चा हो सकता heating coal fuel जो भी चीज़े होती वह आ जाती है depreciation of plant, depreciation of factory building, machines हो गया फिर है आपका salary की बात करें तो four man की salary हो जाएगी आपका जो factory manager होते हैं उनकी salary यहां पर आ जाती है तो यह सभी किसका part होते हैं यह part हो जाते हैं आपका factory overheads का जब कभी भी आप cost sheet prepare करें और ऐसे खर्चे आपको नजर आ रहे हों तो आप उसको किसमे शामिल करेंगे factory overheads में शामिल करेंगे ठीक है बच्चे clear हो गया इतना second हम बात कर रहे है office and administration overheads की जिसमें all the indirect office and administration expenses are the office and administration overheads अब इसमें क्या क्या आ जाता है अब यह से office building होगी है क्योंकि factory building अलग होती है office building अलग होती है office building का rent हो जाएगा office building का जो भी depreciation ने उस पे charge किया जाता है आपका जो office में staff काम कर रहे हैं उनको आप salaries pay करते हैं office manager को salary pay कर रहे होते हैं इन चीजों को हम ध्यान में रखते हैं ठीक है बच्चे तो ऐसे खच्चे आपके office and administration की बात का तो जो प्रशासनिक department हो उसमें आपका personal department हो सकता है account departments हो सकते हैं आपके departments हो ठीक है बच् office building है जो postage का खर्चा होता है stationery का telephone का जो खर्चा होता है office building में भी light use होती उसका जो खर्चा होता है directors होते हैं आप उनको pay करते हैं salaries इस तरह की जो भी खर्चों होंगे वो related होंगे आपके office and administration overhead से तो जब कभी caution prepare करें तो उन खर्चों को इसी overhead में include करें third है आपका selling and distribution overhead आपके तो जो sales से related होते हैं so all the indirect selling and distribution expenses are the selling and distribution overheads तो जो भी आपके indirect selling and distribution से related खर्चा होगा वो इस heading के अंदर आएगा ठीक है अब जैसे कि माल दीजिए advertisement का खर्चा तो sales को promote करता है advertisement तो इस तरीके से जो promotion के खर्चे होते हैं वो सब आ जाता है इसमें आपके जो seller होते हैं या यहां पर include किये जाएंगे warehouse होगा जहां पर आप माल को रखते हैं ना अपने stocks को रखते हैं से safety तरीके से shipping के charges हो जाते हैं जो इसमें इंक्लूड किये transport expenses आ जाते हैं ठीक है जो भी product है आपका stock है उसका insurance होगा तो उसका खर्चा यहां पर आ जाएगा packaging expenses का खर्चा यहां प आती है sales manager होते हैं है ना बहुत सारे खर्चे यहां पर आते हैं तो sales से rated अगर कोई भी खर्चा दिख रहा है तो आप उसको कहां पर शामिल करेंगे selling and distribution overheads में इंक्लूड करिएगा ठीक है यकिन करती इस वीडियो में आपको इस सारे points अच्छे से clear हो गए हो गया होगा आप सब्सक्राइब का button प्रेस कर सकते हैं जादा information के लिए किसी भी topic से related आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे direct message करके बता सकते हैं इंस्टाग्राम पेज पे या फिर direct comment भी कर सकते हैं यकिन करती हूं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो मिलते हैं नेक्स वीड कर दो